Good morning friends, welcome to study with Neelam. I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। चर्चा में बना हुआ है धन शोधन निवारण अधिनियम 2002, या इसे बोलेंगे prevention of money laundering act 2002। तो देखते हैं क्यों है ये चर्चा में और क्या है इसके चर्चा में रहने का कारण। समझेंगे क्या होता है मनी लॉन्ड्रिंग और मनी लॉन्ड्रिंग बिल कैसे काम करता है, कौन सी एजेंसी है जो इस कानून को लागू करने के लिए बनाई गई हैं। चलिए तो फ्रेंड्स शुरू करते हैं लेक्चर फटाफट। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने एंटी मनी लॉन्ड्रिंग कानून को एक हथियार के रूप में इस्तेमाल किए जाने को लेकर चेतावनी देते हुए कहा है कि इस कानून के बड़े पैमाने पर उपयोग से यह अपनी प्रासंगिकता खो देगा। आप लोगों ने सुना होगा ईडी जो आप सुनते हैं उसे जनरली विपक्षी दलों के द्वारा ये कहा जाता है, सरकार का विरोध किया जाता है कि सरकार ईडी का, सीबीआई का मिसयूज कर रही है। तो इसी चीज को सुप्रीम कोर्ट के द्वारा भी इंडिकेट किया गया है। सरकार को सांकेतिक रूप से समझाया गया है कि कानून का दुरुपयोग इसकी अप्रासंगिकता या सॉरी इसकी जो इम्पोर्टेंस है वो खो देगा और इस कानून की जो प्रासंगिकता है, जो इसका उपयोग है, उसे वो निराधार बना देगा। तो देखते हैं, कोर्ट ने कहा है कि यह जरूरी है कि इस अधिनियम का इस्तेमाल यथोचित रूप से किया जाए। जहां जरूरी है, जहां कानून का उल्लंघन किया वहीं इसका उपयोग किया जाए। किसी भी राजनीतिक विरोधी दल के लिए, किसी व्यक्ति के लिए इसे अननेसेसरी उपयोग ना किया जाए। धन शोधन निवारण अधिनियम 2002, prevention of money laundering act 2002। यह अधिनियम 2002 में अधिनियमित किया गया था और 1 जुलाई 2005 से यह लागू हुआ है। इसका उद्देश्य मनी लॉन्ड्रिंग से निपटने के लिए देश में कानूनी ढांचा विकसित करना था। आप लोगों ने सुना होगा जो पनामा पेपर्स लीक हुए उसमें अभिषेक बच्चन को दो ढाई महीने पहले ईडी ने बुलाया था। फिर अभी हाल ही में ऐश्वर्या राय बच्चन को बुलाया गया, जिस वजह से जया बच्चन जो है जो संसद में वो भड़क उठी थी। उसके बाद ये मुद्दा भी बहुत ज़्यादा उठा कि जो सरकार है, केंद्र सरकार, वो अपने विरोधियों को इन कानूनों के माध्यम से क्या करना चाहती है, मतलब परास्त करना चाहती है, इनका कानूनों का मिसयूज करके, एजेंसीज का मिसयूज करके। ओके, तो इसलिए ये बहुत ज़्यादा चर्चा में बना हुआ है और हमें जानकारी होनी चाहिए कि क्या है ये एक्ट। यह अधिनियम संशोधन की संशोधन यह अधिनियम जो धन शोधन है, ओके, धन शोधन की रोकथाम करने और सरकारी अधिकारियों द्वारा अवैध स्रोतों या गतिविधियों से अर्जित की गई संपत्ति को जब्त करने की शक्ति देता है। Prevention of money laundering act में 2009 और 2012 में संशोधन किए गए हैं।
Prevention of money laundering act के अंतर्गत सबूत का भार, बर्डन ऑफ प्रूफ, आरोपी पर होता है। इसका मतलब ये है कि जिस पर आरोप लगा है कि उसने मनी लॉन्ड्रिंग की है, उसी को यह प्रूफ देना होगा कि नहीं उसने मनी लॉन्ड्रिंग नहीं की है। तो ये और ज़्यादा भी क्या हो जाता है, खतरनाक हो जाता है जब जबकि आरोपी को खुद सिद्ध करना पड़ता है, जिसे यह साबित करना होता है कि संदिग्ध संपत्ति और परिसंपत्ति अवैध रूप से अर्जित नहीं की गई है। जैसे पनामा पेपर लीक्स में बताया गया था कि जो ऐश्वर्या राय हैं, अमिताभ बच्चन हैं, इन्होंने एक फेक कंपनी डेवलप की। इसके पहले 2005 में अमिताभ बच्चन उसके ऑनर थे, फिर बाद में ऐश्वर्या राय बच्चन के भाई, पिता, माँ, इनको भी इसका कंपनी का मतलब पार्टिसिपेशन बनाया गया, निवेश किया। फिर उसके बाद इस ऐश्वर्या राय इसकी डायरेक्टर बन जाती हैं, अमिताभ बच्चन उन्हें बनाते हैं। फिर थोड़े समय के बाद कंपनी ही खत्म हो जाती है। तो इस तरीके से ऐश्वर्या राय का नाम आया, अभिषेक बच्चन का नाम आया, तो इन्हें खुद सिद्ध करना पड़ेगा कि इन्होंने ऐसा क्यों किया। इसके साथ ही आपने अमिताभ बच्चन का वो ट्वीट भी सुना होगा कि उन्होंने किया था कि मतलब जो बुरा वक्त है या जो बुरा कर रहा है उसके साथ भी बुरा होगा, ठीक है। तो इस तरीके से भड़ास निकाली जा रही है इन लोगों के द्वारा। इस अधिनियम के अंतर्गत प्रवर्तन निदेशालय द डायरेक्टोरेट ऑफ इन्फोर्समेंट को मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़े मामलों की जांच करने का दायित्व दिया गया है। आप लोगों ने बहुत ज़्यादा सुन रखा होगा ईडी का नाम, तो ये वही प्रवर्तन निदेशालय है। क्या होती है मनी लॉन्ड्रिंग? मनी लॉन्ड्रिंग अर्थात अवैध रूप से अर्जित आय को छिपाना या बदलना है ताकि वे वैध स्रोतों से प्राप्त हुई आय दिखाई दे। ऐसा प्रिटेंड करना है कि ये लीगली इनकम है। ओके, होती क्या है? इलीगल होती है। और जनरली क्या होता है, जो टैक्स ना देना पड़े इसलिए भी ये बड़ी-बड़ी जो पर्सनालिटीज़ होते हैं, ये जो ज़्यादा इनकम होती है तो इसको छिपाते हैं इस तरीके से कि इन्हें सरकार को बड़ा अमाउंट टैक्स के रूप में ना देना पड़े। सरल शब्दों में अगर यह कहा जाए तो ऐसी प्रक्रिया जिसके अंतर्गत अवैध तरीकों से कमाए गए काले धन को वैध किया जाता है। इनमें अवैध रूप से हथियारों की खरीद फरोख्त, तस्करी, मादक पदार्थों की बिक्री, डकैती, जबरन वसूली आदि जैसे गंभीर अपराध शामिल हैं। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के अनुसार, आईएमएफ के अनुसार वैश्विक मनी लॉन्ड्रिंग का अनुमान वैश्विक जीडीपी के 2% से 5%, मतलब मनी लॉन्ड्रिंग सिर्फ इंडिया में ही नहीं होती है, सभी देशों में बड़े स्तर पर ये होती है। प्रवर्तन निदेशालय ईडी को समझते हैं। प्रवर्तन निदेशालय भारत सरकार के वित्त मंत्रालय, वित्त मंत्रालय, वित्त मंत्री कौन है वर्तमान में? निर्मला सीतारमण के राजस्व विभाग के तहत एक विशेष वित्तीय जांच एजेंसी है।
1 मई 1956 को विदेशी मुद्रा विनिमय अधिनियम 1947 के तहत विनिमय नियंत्रण कानूनों के उल्लंघन से निपटने के लिए आर्थिक कार्य विभाग के नियंत्रण में एक प्रवर्तन इकाई का गठन किया गया था। यह विभिन्न कानूनों को लागू करता है। प्रवर्तन निदेशालय का कार्य क्या है? विदेशी मुद्रा प्रबंधन अधिनियम 1999 फेमा को लागू करवाना और धन शोधन निवारण अधिनियम 2002 Prevention Of Money Laundering Act 2002 को लागू करवाना इसके कार्य हैं। ओके फ्रेंड्स, आई होप आप समझ गए होंगे कि मनी लॉन्ड्रिंग क्या होती है और ईडी क्या होता है और मनी लॉन्ड्रिंग कानून क्या है। Thanks for watching and take care.